janbhawanatimes में हम आपका स्वागत करते हैं। मैं हूं आपके साथ पारिजात। पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर एयरपोर्ट पर रविवार को एक बड़ा विमान हादसा टल गया। स्पाइसजेट का एक विमान लैंडिंग के दौरान तूफान में फंस गया और ये विमान हवा में गोते लगाने लगा। हादसे में तकरीबन 40 यात्रियों के घायल होने की खबर भी सामने आई है। हादसा उस समय हुआ जब स्पाइसजेट का विमान पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर में काजी नजरुल इस्लाम हवाई अड्डे पर उतरने की कोशिश कर रहा था। स्पाइसजेट के इस विमान ने मुंबई से शाम लगभग पाँच बजे पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर के लिए उड़ान भरी थी, लेकिन जैसे ही दो घंटे बाद विमान दुर्गापुर के काजी नजरुल इस्लाम एयरपोर्ट के नज़दीक पहुंचा, तूफान के कारण विमान में झटके आने लगे। अंत में विमान को सवा सात बजे किसी तरह एयरपोर्ट पर उतारने में कामयाबी मिल गई। दुर्गापुर एयरपोर्ट पर लैंड करने से पहले भयंकर एयर टर्बुलेंस का शिकार होते हुए स्पाइसजेट के विमान के भीतर एक डरावना वीडियो भी सामने आया है। विमान के भीतर मची अफरा तफरी और दहशत की तस्वीरें वीडियो में देखी जा सकती हैं। यात्रियों का सामान फर्श पर बिखरा पड़ा है और ऑक्सीजन मास्क लटक रहे हैं, ये इस वीडियो में दिखता है। यहाँ तक कि कैबिन बैगेज भी यात्रियों के ऊपर आ गिरे हैं। एयरपोर्ट प्रशासन के अनुसार विमान में करीब एक सौ अट्ठासी यात्री सवार थे। घायल 40 यात्रियों में से 10 यात्रियों को गंभीर चोटें भी आई हैं। घायलों को नज़दीक अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अस्पताल के अधिकारियों ने कहा है कि 10 यात्रियों की हालत गंभीर है, लेकिन फिलहाल वो खतरे से बाहर है। तूफान की वजह से प्लेन हवा में ही गोते खाने लगा था। गोते खाते वक्त प्लेन के केबिन में लोड सामान यात्रियों के ऊपर गिरने लगा था। इससे पूरे मामले में, इस पूरे मामले में स्पाइसजेट का एक बयान भी सामने आया है। इस बयान में कहा गया है कि मुंबई से दुर्गापुर जाने वाली एक सौ नवासी सीट वाली उनकी Boeing B seven three seven विमान संचालन उड़ान S G nine four five को उतरते समय गंभीर खतरे का सामना करना पड़ा है। इसके परिणाम स्वरूप दुर्भाग्य से कुछ यात्रियों को चोटें भी आई हैं। स्पाइसजेट ने इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना पर खेद व्यक्त किया है और कहा है कि घायलों की हर संभव मदद की जा रही है। नागरिक उड्डयन महानिदेशक यानी डीजीसीए के अनुसार कुछ पैसेंजर्स के सिर पर चोटें भी आई हैं, जिनमें टांके लगाने पड़े हैं। एक यात्री ने रीढ़ में चोट की शिकायत भी की है। हादसे का शिकार हुए लोगों का कहना है कि फ्लाइट के लैंड करते समय तीन बार झटके लगे, जो कार में लगने वाले झटकों से ज़्यादा गंभीर है। हवाई सुरक्षा निदेशक एच एन मिश्रा पर घटना की विस्तृत जांच की जिम्मेदारी आ गई है। जख्मी लोगों की मेडिकल रिपोर्ट की प्रतीक्षा भी हो रही है। साथ ही ये भी पता लगाने की कोशिश चल रही है कि तूफान में विमान आखिर किस तरह से फंस गया। भारत में हाल के वर्षों में कई विमान हादसे हो चुके हैं। इसमें कई लोगों की जानें भी जा चुकी हैं। पिछले ही साल 8 दिसंबर को देश के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat और उनकी पत्नी मधुलिका रावत हेलीकॉप्टर क्रैश के शिकार हो गए थे।
तमिलनाडु के कन्नूर में हुए इस हादसे में कुल चौदह लोगों की मौत हुई थी। अगस्त 2020 में केरल में हुए विमान हादसे में दोनों पायलट समेत 18 लोगों की मौत हो गई थी। एयर इंडिया का विमान संख्या 1344 रनवे पर फिसलकर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। इस विमान में कुल एक यात्री और छह क्रू मेंबर सवार थे। जनवरी 2018 में ओएनजीसी के कर्मचारियों को लेकर जा रहा पवन हंस हेलीकॉप्टर मुंबई के कोस्ट पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, जिसमें सात लोगों की मौत हो गई थी। मई 2010 की बात करें, मई 2010 में एयर इंडिया के एक्सप्रेस फ्लाइट 812 बंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी। इसमें एक सौ अट्ठावन लोगों की जानें चली गई थी। जुलाई 2000 में अलायंस एयर फ्लाइट 7412 रिहायशी इलाके में दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी। इसमें 60 लोगों के मारे जाने की खबर सामने आई थी। मिलते हैं अगले अपडेट में। नमस्कार।